नमस्कार दोस्तों जैहिंद आज का सेशन में भी हम लोग एड्जेक्टिव को ही कंटिनीव करेंगे अभी पीपीटी जो है उस पर हम लोग डिफाइन कर रहे थे एड्जेक्टिव को ऐसे तो अबरॉल हमने सबका डेफिनेशन पढ़ाई था परस्ट वीडियो में लेकिन अ आप अच्छे से नोट्स को तयार करें अभी पूरा का पूरा कोर्स जाएगा जो सीजियल लेवल का रहेगा आप इसके तुरू सीजियल लेवल के जितने भी एक्जाम सारे होते हैं उन सारे को हैंडल कर सकते हो उसमें किसी तरह का दिक्कत नहीं होगा आपको अभी हम इसमें इसमें से हैंगा दोको नने डिफाइन किया था लास्ट में нев出來 एड़ॉ नगत मने इसका एक्जाम पलाता इस बुक किस माइन, we are going to buy that out तो इसमें that है इसमें this है इसमें such लिखा हुआ है इसमें some लिखा हुआ है इसमें certain लिखा हुआ है इसमें another लिखा हुआ है clear है इसके बाद हम define करते हैं possessive adjective को possessive adjective को कहते क्या है possessive adjective को कहते हैं रहने में संबंधूर वाचा को विश्येशन है नहي enemar и आधिकार दर्षाने के68 मैं क्टार्या की रिलेशन्सीप या ओनार तो bात डॉत या ओनरीप संबंध या अधिकार जताने के लिए जो भी एड्जेक्टिव का यूज किया जा रहा होता है उससे हम क्या करते हैं तो आप दिहान देना यह आवर लिखा हुआ है मैं इसको ठीक कर देता हूं दिहान देना आप इस बात पर कि जितने भी पर्सनल प्रणाउंस लिस्ट में पर्सनल प्रणाउंस कौन-कौ यह है आवर आई वी यू कोई भी नाम या दे ठीक है न आप ध्यान रखना आई के लिए माई वी के लिए आवर यू के लिए योर ही के लिए हीज सी के लिए हर इट के लिए इस और ध्यान देखना इस पे भी आता है सवाल इट्स लिखा हुआ कैसे है आपको हमेंसा याद रखना हो इस बाद को इस पर एर्र भी आते हैं कि अगर इट्स लिखा है ऐसे तो यह पुसेसिंग केस दिखाने लिए होता है इसका मतलब होता है इसका जिसके लिए भी लिख रहा हो और अगर इट को अपस्ट्रॉपियस लगा के दे तो इसमें इसका यह इलोंगेटेड को अलब करेंगे तो उसे इट और इज निकलता है तो इट्स जो है परक्रेश्च केस बताने वाला वह बीना रहता है और इट इज में अपस्ट्रॉपियस वाला रहता है वह सौटकट में लिखने के लिए ठीक है ना गॉंट्रेक्टेट फॉर्में लिखने के लिए तो आपको ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि कौन साथ कैसे लिखा जा रहा होता है ठीक है न अब देर है और कोई भी होता है उसमें क्या होता है आपको और एक बता देना चाहूंगा अगर आप आप एपस्ट्रोफियस का यूज करते हैं किसी भी नाउन में किसी भी नाउन में आप एपस्ट्रोफियस का यूज करते हैं जैसे राम्स स्याम्स मोहंस यह सब अगर आप लिख रहे होते हैं तो कोई भी नाउन एपस्ट्रोफियस लेने के बाद adjective में convert हो जाता है और कौन सा adjective रहता है possessive adjective रहता है कोई भी noun जैसे कितना भी pronoun personal pronoun लिखा हुआ है हमने कहा ना आपको यह जो chart हम लोग पढ़े हैं number person का उसमें कौन कौन सा है first person singular में है I plural में है V second person singular में भी you और plural में भी you third person singular में he, the, it और कोई भी एक नाम any name जिसे कहते हैं कोई भी एक नाम रखा जाएगा और दे मतलब इन में से कुछ भी उसके लिए दे लिखेंगे singular plural के लिए SIM शब्द है और अगर कहने वाला अकेला है तो अपने लिए I लिखेगा और कहने वाला एक से जादा है तो वी लिखेगा तो यह जितने भी यह सारे के सारे पर्सनल प्रोनावन है अगर हम नाम को यहां से हटा दें तो यह सब प्रोनावन के फॉर्मेट में फॉन से प्रोनावन कह लाएंगे पर्सनल प्रुनाउंट तो हर पर्सनल प्रुनाउंट का अपना पोजेसिव केस होता है I के लिए क्या होता है मी होता है और माइन होता है We के लिए क्या होता है Us, sorry Our होता है और ours होता है You के लिए Your होता है और Yours होता है ही के लिए हीज और हीज ही होता है और सी के लिए हर और हर्स होता है ही आरेस हीट के लिए हीट्स होता है इधर कुछ नहीं होता है दे के लिए क्या होता है देयर होता है टेयर और इधर होता है देयरस तो यह जो मैं यह कर रहा हूं कि इधर होता है किधर क्या होता है यह क्या है यह एडेक्टिव यहाँ पे और यह क्या है तो दिखा रहा है और यह लाईन जो हमने बनाया यह किसको दिखा रहा है यह प्रोनावन को दिखा रहा है तो पजेसिव इस बनाने के लिए संबंध वाचा कि स्थिटी क्रियेट करने के लिए हम एड्जेक्टिव प्रोनावन का भी यूज कर सकते हैं आई के लिए माई होगा तो अगर हमें पजेसिव एड्जेक्टिव की जौरत पड़ेगी तो अगर सब्जेक्ट आई है तो पजेसिव बनाने के लिए माई लिखेंगे भी है तो आवर लिखेंगे यूज है तो यूर लिखेंगे ही है तो हीज लिखेंगे सी है तो हर लिखेंगे इत है तो इस लिखेंगे देयर लिखेंगे लेकि रिष्टा बताने के लिए संबंद बनाने के लिए और पर्येशन बताने के लिए प्रोनावन बला फॉर्मेट भी रहता है एड्जेक्टिव बला फॉर अगर आप एक पर स्ट्रॉपियस लगा देते हो तो वह पजेसिव बन जाता है पोसेसिव बोले या पर जेसिव बोलते हैं वहत लोग पोसेसिव भी बोलते हैं ठीक है ना जैसा आप कमफर्टेबल हो ऐसा बोलो कोई दिक्कत नहीं है किस भी नाउन में जैसे अगर आपने राम्स स्याम्स मोहंस सोहंस कुछ भी लिखा है ना हमने लिख दिया राम्स हमने लिखा राम्स कार अब कोई आपसे पूछे कि इन दोनों सब्दों का आप 855 के लिए तो क्या करेंगे तो राम वितेन अपरस्ट्रॉपियस राम में जब अपरस्ट्रॉपियस लगा रहे तब राम क्या होगा तो यह हो जाएगा पोजेसिव अड्जेक्टीव और यह कार क्या है यह हो जाएगा नाउन लिखा वरेगा सोहंस फादर है ना लिखा वह अगर रहेगा सोहंस फादर अगर लिखने हम सोहन्स तो हंस फादर तो यह जो सोहन में एपस्ट्रोपी अस हमने लगाया है वो आप अगर पाट सबस्पीच आपको बोले कि दोनों सब्दों का बताईए तो ये जो बाद वाला term हो गया, father ये क्या हो गया, ये हो गया noun और phone में अपस्ट्रोपियस लग गया, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा possessive adjective, clear है, तो किसी भी noun में अगर अपस्ट्रोपियस लगा हुआ है, तो हम जानेंगे कि अब वो noun noun नहीं रहा, अब वो adjective हो गया कौन से adjective, possessive adjective, तो वह इसा सारा adjective, जो हमें संबंध या अधिकार दिखाने के लिए लगाया जाता है, उसे हम क्या कहते हैं, possessive adjective का थे, determiners भी बोलता है, बात है, noun से पहले होता adjective है, तो बहुत ज़्यादा कुछ नहीं एक concept आपके लिए, पूरा हिंदी और एंग्लेश मिक्स करके लिखा गया है, बिल्कुल ही सही, notes आपका तयार होगा, और online में भी ध्यान से आप पड़ो, मैं सारे चीजों को explain करते चला होगा है, my brother is getting on for 20, अब क्या है, हमारा भाई क्या हो रहा है, 20 साल का, तो my brother, brother यहां पर क्या है, यह है noun, और माही क्या है adjective, one must prepare for once, one के लिए क्या होता है, once होता है, तो duty हो गया noun, और once होगया adjective, पिलेकावा your uncle, तो इसमें uncle हो गया noun, और you're क्या हो गया, adjective हो गया, clear है? तो स संबंद बताने के लिए서 अगला अगोर रट Yang सार AG अ किसका विए किसका वंद के लिए जो शब्द आता हैा, सब्ढ क्या करें कमने तुम्हारा माइब से मिमम मने अवर मने हमारा हुआ उसका मने उसका यह सब चाहता है यह होता है कि अ क्ष्छला देखो औरयो सकफ। की किया डियक्टिव मतलब क्या का सकते हैं इस नावन नोन या नहनत्मा एड पॉलिटेटिव र्यक्तिव गठाता है मतलब क्या का सकते हैं इसको इवर्ड एवर्ड एवर्ड एट एड एग्सप्लेंस एग्सप्लेंस इसको एट वर्ड आव्ड एट आवड नाववन्स रिलेटेड रिलेटेड तू देयर अस्पेसिफिक अस्पेसिफिक एरेक्टर किसी खास करेक्टर करेक्टर किसे रिलेटेड हो चकता है से साइट से होचता है मवजूद रहने नहीं रहने के इसाब से हो सकता है किसी भी तरह से उसका पर्सेड रिख्टर पर बताया जा रहा है तो क्या होगा उसे हम कहते हैं बुलूटिपूल ब्धा जा रहा है इंटेरिजेन के लिए किस के लिए के साथ लिखा भए दे के लिए क्या लिका आए इंटेलिजेंट तो यह सब के अब इसके बाद आया नुमेरिकल एडजेक्टिव नाउन या प्रुनाउन का संख्यात्मत परदर्शन मतलब क्या है जब नाउन को नंबर्स के थुरू आप दिखाऊगे कि कितना है नंबर्स के थुरू दिखाने का तीन तरीका होता है एक को करते हैं कार्डिनल दूसरा को और्डिनल तीसरा को मल्डिप्लिकेटिव कार्डिनल क्या होता है तो किसी भी नाउन को नंबर्स के थुरू आप दिखा रहे हो तो संख्या अगर लिखे हो नंबर्स के थुरू कितना तरह से बता सकते हैं नाउन को कह सकते हैं कि वहाँ तीन लड़के एक तरीका हो गया नंबर लिखने का टोटल कितने है तीन दूसरा कहेंगे जो बाएं से थीसरा है तो थर्ड लिखे तो यहां पर तीसरा भी एक इड्जेक्टिव हो गया फिर कहेंगा कि पहला का वजन दूसरा से तीन गुणा जदा तो हमने एक संख्या चुन या order को define किया गया कौन से लड़का मेरा भाई है बाएं से तीसरा फिर कहा गया कितना गुना ज्यादा भार यह दूसरा पहला से पागया तीन गुना तो संख्या को किसी भी संख्या को आपको वह तीन तरीके से लिखा जा सकता है तो डिरेक्ट संख्या लिखो गए यह जो भी कांटिंग नंबर्स हैं उसको कहते हैं कार्डिनल एडिक्टिव मतलब नुमेरिकल जो है वह तीन भाग में बटा दूसरा जो क्रम बताने वाला होत प्रफस सकेंड थर्ड फॉर्थ फिफ्ट रिफ्ट सेवेंध नाइन तेंट और इस तरह से बढ़ते जाते हैं तो यह शब्द लिखा जा रहा है यह सब्क्रव क्या है लिखा बरेता है ही ज़र्ड फ्राइब left तो यह थर्ड क्या है यह आड्जेक्टिव है आना पाट साफरसी इच में यह आएगा यह एट्जेक्टिव आएगा पॉन्फ इसको ult कहागा जाता है रहे दूसरा कॉन सा होता है और जो करंघ बता रहा होता है तो आप देख mooime показыв कौन सा होता है मल्टिप्लिकेटिव इंडिफिनिट फॉर्मेट में जो लिखा हुआ है ये इंडिफिनिट फॉर्मेट में जो लिखा हुआ है तो कार्डिनल और इधर आता है सब लिखा हुआ है इसको हम क्या कुहते हैं इसको हम क्या कहते हैं इसको हम सब्सक्राइब तीन भाग में बट गया है, क्या हो गया, 1, 2, 3, 4, 5, 6, जो भी counting number है, जो position को बताए, crumb को बताए, उसको क्या बोलते है, ordinal, और जो multiplication को, fraction को, factorial को बताए, उसको क्या कहते है, multiplicative बता है, और यह तीनो, cardinal, ordinal, or multiplicative किसे अंग है, यह है, numerical adjective के अंग, clear है, झाल, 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 झा कि यह हो गया पहला कि यह हो गया पहला यह हो गया दूसरा यह हो गया कि इसके बाद क्या लिखा हुआ है है क्वान्टी का इतनी भी मातरास बताने बाले हैं जैसे मज्च हो गया लाँ होल गया होलोग लोगया tennis हो गया उंडियों सब्सक्राइब और क्या बताने के लिए सब्सक्राइब मतलब क्या है इस आरा का सारा तो वाट वीच भुज तीन को लिया जाता है इनटरोगेटिव कहलाते हैं जो सवाल पूछने के लिए प्रस्ट पूछने के लिए किया जाता है बड़ा आसान है और चुकि शबदों में लिखा हुए बड़े आसानी से आप इसको पढ़ चाहित हो समझ सकते हो इसका नोट्स बना सकते हो मैं थोड़ा तेज इसलिए भी पढ़ा रहा हूं कि असल सेक्षन जो आपका एड्जेक्टिव का है वह कौन सा है डिगरी है वह जानना आपके लिए जरूरी है उसके सारे रूल्स जानने जरूरी है और वह और अच्छे तरीके से एक्स्प्लेइन करूंगा ताकि कहीं भी आपको पॉजेटिव कॉंपरेटिव में लिखने में और किसी तरह से करने में कोई दिकत नहीं है जस्ट अभी आगे आने वाला हुआ है इंफैटिक एड्जेक्टिव कौन होता है तो जो जोड डालने क्यों जरूरी होता है और बच्चों से पूछो कि हाँ जी बताओ इंफैटिक बनाना में क्या होता है जोड डालना होता है तो हम बहुत पूछोगे कि क्या एक्जामपल बता तो कहेगा मैंने इसी कलम से पर इच्छा लिखा था अरे मेरे भाई तुम तो बोल रहे हो ना इसा करके कि इसी कलम से पर में लिखना होगा तो कैसे लिखोगे पर से आवाज तो नहीं निकलती है न तो क्या करते हैं हमारे पात सब्द होते हैं उन सब्दों का अगर हम यूज करके लिखें तो आदमी अगला समझ जाता है कि वह अच्छा है इसको इंफैसाइज किया जा रहा है और इसको इस इस श्वापना मिल गया हैisel हूग इसे माइप अलमा मोबाइल ऊंतरों कहने के लिए कि जांपल वता रहूं इस स्पंद हो इसका मतलब किया हो गया माई ओन कारी इसका मतलब क्या हो गया इसका मतलब हो गया कि यह मेरा खुद का अपना अपने दम पे अपने बल पे लिया या बनाया गया है इसमें किसी और का यह उगदान किसी और का सायोग नहीं है यह खुद मैंने इंडिपेंडेंट हो के अपने बल पे अपने छमताओं क के हिसाब से यह चीज़ खड़ा किया है वो खरीदा है बनाया है उसके लिए हम क्या लिखते हैं ओन और ओन और वेरी में ध्यान रखना मैं लिख देता हूं वहां पर अपना कि अपना कोई कि सामान कि या करिश्टा कि या करीर का अंग कि यह सब हो तो क्या लिखते हैं ओन और कोई भी कोई भी वस्तू जगह हित्यादी कि बात हो तो वेरी है ना तो ओन और वेरी में हमने और अच्छे से लिख दिया है कहां पर ओन का यूज होगा कहां पर वेरी का यूज होगा अगर इस तरह का कोई कंशूजन दिमाग में चल रहा है आप इन दोनों स्टेट्मेंट को ध्यान में रखना आपका सारा कंशूजन दूर हो जाएगा बस छोटा सा लाइन है इसको बढ़ियां से खली ध्यान में रख लिजेगा तो आपको पता चल जाएगा पूरा क्लियर ली कि किसके लिए हम ओन लिखेंगे और किसके लिए वेरी लिखेंगे तो जैसे इंफैक्टिक को मैं समझाता हूँ आप समझें आगर आप कोगे कि मैंने उसे अपनी आँखों से देखा ही यह काम करते हुए तो भाई मेरे सभी लोग तो अपने ही आँखों से देखते हैं किसी दूसरे का आँख से तो कोई देखता नहीं है लेकिन फिर भी यह कहना कि न मुझे किलियरली देखे थे यही कलर का सट पहना था इस तरह के आए बाएवाले सवालों से बचने के लिए इंफेटिक सेंटेंसी उच्किया जाता है कि भाई मुझे किसी तरह का कोई कंफ्यूजन नहीं है यही वह आदमी था जिसने मेरे पैसे चुराए थे कहने का मतलब हुआ कि आप जोर दे रहे हैं इंफे साइज कर रहे हैं और कह रहे हैं कि हाँ यही था इसमें मुझे कोई कंफ्यूजन नहीं है कहोगे मतलब यह मेरा अपना खुद का घर है इसमें किसी तरह को कोई समस्य कोई समधान कोई संका कोई सवाल नहीं बच गया पूछने के लिए कि हाँ अपना है कि चचा भी इसमें रहते हैं कि कोई ससूर गिफ्ट में दिये कुछ नहीं मेरा अपना खुद का मतलब अपना खुद का होता है उसमें भी किसी और का नहीं होता है लेकिन जब दो line के बीच dus sentence के बीच तुल ना खड़ा करोगे तब आपको अलग से कहना पड़ेगा जैसे बोलचाल की भासा में बोल देता है इनकी मेरा भाई है तो चोचेरा भाई होता है ङाउं का दोस्त होता है रिष्तेदार होता है या नहीं भी होता है जानप्रचान का होता है उसका कुछ काम करवाने के लिए कहीं गए होते हैं चाहीं किसी के साथ मिलने जा रहे होता है मिलता है तो पूछ लेता है कौण है तो रहे मेरा भाई है तो सब तो आपका भाई नहीं होगा लेकिन He is my own brother है कि दूसरा है यह सब सवाल का कोई जगह नहीं बचता है यहीं सीजिए सब स्ब चीजों को किलियर करने के लिए कौन से ड्जेक्टिव लगाते हैं इंपहेटिक अड्यक्टिव लगाते हैं तीखे पिर एक्स्क्लामेटरि कर रहा वात के बाद एक साथ नाउन लिखेगा एक्स्क्लामेशन साइन के साथ यह क्या बताने के लिए यूज मिलाया जाता है तो आप देख लो क्या होता यह सब्सक्राइब का मतलब होता है यह सब चीज को बताने के लिए यह सब को बताने के लिए एक स्लमेट्री एड्जेक्टिव का यूज क्या जाता है जैसे लिए का रॉट एन आइडिया ओ क्या बात है तो यह जो आइडिया नाउन है इसके लिए वार्ट एड्जेक्टिव का काब कर जाएगा अना वाड़ फॉल और एक क्या गीरा है वाई साहव है ना सब चीजों के लिए क्या है एक्सक्रामेट्री एड्जेक्टिव ध्यान रखना इसमें क्या है वाट लगा हुआ है समझ में आगया अब आप देखो असल में आपकी पढ़ाई यहां से शुरू होती है वह सारा एक्स्प्लानेशन हमने इसलिए दिया कि डिफिनेशन जानना भी जरूरी होता है नहीं पार्ट्स ऑफ स्पीच आइडेंटिफाई करने के लिए दे दिया या कहीं पर शॉब्द में कोई प्रो पंज में आ रहा है तो मैं आपको बताता हूं अगर लिखा हुआ रहेगा पॉजेसिव एड्जेक्टिव जैसे हमने अब बताया था ना आपको माई होता है और होता है हिज होता है हर होता है यह सब सारा जो अभी हमने आपको बताया तो कहता है अगर पॉजेसिव एड्ज कुछ नहीं होगा जबकि आप जानते हैं कि सुपरलेटिव के आगे आर्टिकल दा का यूज होता है अगर लिखें ही एज माइ बेस्ट फ्रेंड है न तो यहां पर सवाल उठता है कि अगर आपने बेस्ट लिखा है सुपरलेटिव डिगरी में यूज किया अड्यक्टिव को तो यहां पर बेस्ट क्या आगे दो क्यों नहीं लिखे आप ऐसा क्यों नहीं कहें तो रूल में हमने क्या कहा कि अगर पोसेशिव एड्यक्टिव का यूज हो गया तो सुपरलेटिव डिगरी भी रहे तो इसके आगर दो का यूज नहीं होता है अब आप समझो कहीं कहा ग मैं फिर कह रहा हूँ जब एक बार आप अच्छे से चीजों को जान गए कि हाँ यह होता असल में क्या है जब इस बात को आप जान गए तब adjective असल में is all about degree maximum सवाल maximum सवाल आपको degree से ही पूछेगा जो adjective से related सवाल ठीक है तो degree होता क्या है आप देख लो दिगरी किसे करते हैं देखिए कर दो या दो से अधिक वेक्ति या वस्तू आप वेक्ति वस्तू के जगा पर सिधा नाउन लिख सकते हो यह जो वेक्ति या वस्तू लिखा हुआ है इसके जगा पर आप डिरेक्टली नाउन कर देंगे इसमें खुआ कोई दिखत नहीं है ठीक से तो या दो से अधिक ना उंस के बीच में अगर तुलना किया जाए इंद्ध करने के लिए अध्यक्टी जो में लीख रहे होते हैं उस एड्जेक्टीव को हम क्या कहते हैं उस रूप को हम क्या कहते हैं तो रूप qa टे किए इस वी जी एक एक? ङिक एक? चीक है? लगते हैं? इक एक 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 एक? कि वह दूस्टिक वेक्तिरीयों वस्तु को भीचना उसको नहीं कहके डायरिक्ट नाउन का देखतने तूलना दर्थाने के लिए ग्रामर के जिस विधामने कर्टेगरी का परियोगता है उसे हम डिगरी करते हैं बहुत ज्यादा इतना सोचना समझना नहीं है मैं बताता हूं क्या बिगरी कीश क看ते हैं समझने की भास में ये तो नोट्स बनाने वाली भासा होगए है कि कि जब हम किसी एड्जेक्टिव का यूज चाहेंगे कि हम झान गए एक एड्जेक्टिव क्या है टॉलैंद न 16 लिखा हुआ है हमने चुना तिज़ग्टिव लिखा हुआ है ट किसका क्या क्या यूज हो सकता है एडेक्टिव का यूज हम करते किसे लिए किस लिए पढ़ करते हैं है किस लिए बढ़ करें को सब कि इस रूप में चाहिए तो इन ही सब चीजों के लिए बना है डिग्री आगे detail काग में जो study होता है adjective का उस फॉल हम क्या करते है डिग्री अब डिग्री को समझें कि डिग्री हैं क्या है यह को अब किसी भी नाउन में एक पुन है क्या है वो नाउन लंबा है इसको हम उस नाउन के लिए कितना तरह से लिख सकते हैं तो किसी भी नाउन का प्रपर्टी क्वालिटि जिसे हम एड्जेक्टिव करते हैं वो मुख्य रूप से दो काम के लिए आता है कौन-कौन काम दोख ध्यान रखना पहला information देने के विए पहला कौन सा काम होता है एड्जेक्टिव का यूज क्या होता है कि यूज मुख्य रूप से मूख्य रूप से दो काम के लिए होता है दो काम के लिए होता है कौन कौन सा काम ध्यान दिजेगा पहला काम होता है परिभासा बताना परिभासा पहचान क्वालिटी जिससे सिंपल क्वालिटी वर्ड कह सकता है क्वालिटी बताना है न और दूसरा क्या होता है तुलना करना तुलना करना है न टू मेक ए किसी भी एड्जेक्टिव का किसी भी नाउन के जो गुन होते हैं उनके गुनों को मुखित दो तरीके से यूज मिलाते हैं कौन सा पहला हो गया परिभासा बताने के लिए पहचान बताने के लिए या quality बताने के लिए quality को quality के तौर पे ही बोलने के लिए और दूसरा तुलना करने के लिए अब हमने जो एक्जामपल लिया है जेक्टिव है टॉल इसका क्या यूज होगा आ लिजिए आप किसी के बारे में बताएंगे हम गये कहीं आपके हाथ का साधी हो रहा है आप हमको भ डंबा मोटा काला आदमी मिनेगा स्टेशन पर गुल्प हो गुणावी कलर पासरट पहना हुआ रहे गा हैнок तो कितना और उसकत बता दिया यूजों ने लंबा मोटा ओशन का ले गुलावी को हमको identify करने के लिए हमारे parameters बताए quality के रुप में कि क्या होगा लंबा पहला quality मोटा दूसरा quality काला तिसरा quality और सट करण गुलावी चौथा quality यह जो सारे adjective बताए गए सारे जो गुन हमारे जुडाए गए सुन्दर सुन्दर मोटा काला गुलावी लंबा यह सारे गुन क्या हुआ यह सारे गुन से हमें define किया गया identify किया हमारे गुन बताए गए तो define कर दिया गया identify किया गया इसके लिए गुन का यूज हुआ तूसरा किसलिए यूज होता है तूलना करने के लिए अब माल लेजिया आप लंबा है तो जब तक आप से नाटा मोटा छोटा नहीं आ जाए आपके बगल में तब तक लंबाई मोटाई और छोटाई का आपका कोई जादा महत नहीं रह जाता है आइडेंटिफिकेशन के अलाबा पहचान के अलाबा कि आपको कहा जाए कि एक मोटा आदमी वहां बैठा हुए तो आदमी देखेगा कहेगा चाओ तो हाँ मेरा भाई है उससे दस गो रुपया मांगे लिए तो पहचान हो गया बोलेगा देखो काला सुर्ट वला आदमी है तो मेरा भाई है उससे बीशुद्वा मांगे लिए आप काला सुर्ट पहचान हो गया सट का रंग काला बता के तो यह सारा तो क्वालिटी बताया ही गया फ्लस एड्जेक्टिव का दूसरा यूज जो है जो सबसे इंपोर्टेंट है मूँख है वो क्या है वह कंपेरीजन ज्यादा लंबा कम लंबा ज्यादा मोटा कम मोटा सबसे ज्यादा सबसे कम क्वालिटी को कंपेर किया जाता है तो किसी भी नाउन का जो भी क्वालिटी होता है जो भी गुन होता है जिसे हम एड्जेक्टिव करते हैं ग्रामर की वासा में उसका दो तरह से यूज करते हैं उसका गुन का नाउन लेकर उसके बारे में बताने के लिए कि वो ऐसा है। दूसरा, उसके सामने कोई और खड़ा हो जाए, तो क्या करते हैं? तुलना करने लगते हैं। तो जब हम तुलना करते हैं दो नाउन के बीच में तो यह जो एड्जेक्टिव लिखा हुआ है इसके अलग अलग रूप लिखे जाते हैं किसलिए ताकि खाली उस सब्द को देख के आप पकड़ लिजिए कि ज्यादा लंबा कर रहा है कि कम लंबा ज्यादा कम के लिए कोई सब्द नहीं यूज करेगा एड्जेक्टिव को ही ऐसा रूप में यूज करेगा कि आपको पता चलेगा ज्यादा कहना चाह रहा है कि कम कहना चाहरा है है जैसे अगर लिखा वरेगा टॉलर है न और लिखा वरेगा टॉलेस्ट हम जानते हैं कि सब को पता हैं comparative superlative लिखा जा रहा है लेकिन टॉल टॉलर और टॉलेस्ट जो लिखा जा रहा है, ये तीन रूपों का यूज करके, अड्जेक्टिव यही है, गुन यही है, लंबा बताने के लिए टॉल भी यूज करेगा, टॉलर भी यूज करेगा, और टॉलेस्ट भी यूज करेगा, लेकिन इन तीन रूपों का यूज करके, नाउन का नाउन के जितना भी परकार का यह इससे जादा है वो थोड़ा जादा है वो सबसे जादा है वो सबसे कम है वो थोड़ा कम है वो बहुत कम है वो इससे जादा है वो सबसे जादा है जितना भी तरह का तुलना आप बना सकते हैं दो नाउन के बीच में या दो से जादा नाउन के बीच सकते हैं और यही तीनों रूप जो है वह एडजेक्टिव के क्या कहलाते हैं यही तीनों रूप एडजेक्टिव का डिगरी कहलाता है यही तीनों रूप जो है वो एडजेक्टिव का क्या कहलाता है डिगरी कहलाता है ठीक है न तो डिगरी क्या हुआ कुछ नहीं एडजेक्टिव का अलग-अलग तीन रूप हो गया पहला को कहते हैं positive डिगरी इसमें क्या होता है नेचुरल या डिक्सनरियल स्पेलिंग दि-या-ई-सी-ट्याई-ई-ट्याइ-ई-अ-ग-सी-टि-ट-ी-i-o-n-a-r-i-e-l word meaning format word meaning format जिसे कहते हैं ना इसी को word meaning format भी कहते है word meaning format तो इसको कहते हैं क्या कि अभी यह अपने positive degree में है फिर suffix में हो जाता है suffix हो जाता है r या er और prefix हो जाता है more suffix हो जाता है r या er और prefix हो जाता है more किसमे positive degree में तब जो है यह बन जाता है comparative और पॉजिटिव डिग्री अप प्लस सफिक्स क्या लगा देते हैं हम सफिक्स लगा देते हैं st या est या प्रिफिक्स लगा देते हैं most है ना तो क्या बन जाता है गाता है सूपलेटिव डिग्री मतलब थीन रूप है एड्जेक्तिव के मैंने पॉजिटिव रूप ग्रामर के हिसाद से इसको बोल दिया डिग्री हम रूप समार सकता है फॉजिटिव रूप पहम सुपयरियोडिव रूप और सूपलेटिव रूप जखी है है लिखा हुआ है स्ट्रोंग लिखा हुआ है ब्यूटिफूल लिखा हुआ है इंटरीजेंट लिखा हुआ है जैसे हम याद करते हैं उस रूप को कौन कोते हैं पोजिटिव डिगरी करते हैं अगर इसी में आर या ए आर लगा दें जैसे टॉल का टॉल और स्ट्रोंग का है जाथी का चि uncertainty और इंधिम के बिविशेयर और beautiful का more beautiful handsome का more handsome intelligent का more intelligent laborious का more laborious तब क्या हो जाएगा यह हो जाएगा comparative डिगर इससपर on cars strongest और फस्तर फास्टेस्ट का देन तोल का tallest अ फ्रोन का strongest कर दे है या beautiful को most beautiful handsome को most handsome हम अगर कहा दें तो वहीं handsome का beautiful का कौन रूप हो जाएगा superlative रूप तो degree का कितना रूप हो गया तीन रूप positive comparative और superlative क्या होता यह तीनों रूप और यह तीनों रूपों का महतु क्या होता है यह clear हो गया हम लोग को तो जब अगला class होगा तो हम उसमें पढ़ेंगे uses positive degree का कहां पर क्या हम बताने के लिए क्या अर्थ चाहिए हमें sentence में हम क्या बोलना चाहरें तब positive degree लगाएंगे क्या बोलना चाहरें तब comparative लगाएंगे और क्या बोलना चाहरा है तो सुपर लेटिव लगाएंगे कहां लगाएंगे कहां नहीं लगाएंगे वेश्चन में एऱर कैसे देता है इन तीनों डिगरीज क्या धार पे यह सारा डिस्केशन अगले सेस्टन में होगा उसको भी मिस मत किजेगा लेकिन तब बाटी वीडियो उसको देखिए ज्यान वढ़ाएं पढ़ते रहें थैंक यू